Nupur Sharma को सुप्रीम कोर्ट ने दी राहत। पैगंबर पर बयान देने वाली nupur sharma, दिल्ली में होगी मामलों की सुनवाई। एक बड़ी खबर से आपको रूबरू करा दें जो आ रही है nupur sharma को लेकर। पैगंबर मोहम्मद पर पूर्व बीजेपी प्रवक्ता nupur sharma की टिप्पणी के बाद कई अलग अलग राज्यों में एफ आई आर दर्ज की गई थी, जिसके बाद nupur sharma ने सुप्रीम कोर्ट में अपने सभी केस दिल्ली ट्रांसफर करने की अपील की थी। अब इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने nupur sharma को राहत दी है। सुप्रीम कोर्ट की जस्टिस कांत बेंच ने nupur sharma को बड़ी राहत देते हुए सभी केसों की सुनवाई दिल्ली में करने का आदेश दे दिया है, जिसका मतलब यह है कि देश भर के अलग अलग राज्यों में जितने भी उनके खिलाफ दर्ज केस थे, अब दिल्ली में उनकी सुनवाई होगी। जब नुपुर ने पैगंबर पर बयान दिया था तो सबसे पहले nupur sharma के खिलाफ महाराष्ट्र में मामला दर्ज किया गया था। उसके बाद पश्चिम बंगाल और फिर राजस्थान में अलग अलग मामले दर्ज किए गए थे। जाहिर है कि nupur sharma की याचिका पर पिछले महीने सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने बीजेपी की निलंबित नेता को बड़ी राहत दी थी, जिसमें उनकी दस अगस्त तक गिरफ्तारी पर रोक लगाई थी। इतना ही नहीं, इसके साथ साथ कोर्ट ने केंद्र और उन राज्यों को भी नोटिस जारी किया है जहां उनके खिलाफ मामले दर्ज किए गए हैं। इस नोटिस में अदालत ने राज्यों और केंद्र सरकार से पूछा था कि nupur sharma के खिलाफ दर्ज केसों को एक ही स्थान पर क्यों ना ट्रांसफर कर दिया जाए। तो वहीं nupur sharma की ओर से जो याचिका दाखिल की गई थी उसमें कहा गया था कि उनके खिलाफ अलग अलग जगहों पर नौ मामले दर्ज किए गए हैं और उन सभी को एक ही जगह ट्रांसफर कर दिया जाए ताकि देश के अलग अलग राज्यों में उन्हें यात्रा ना करनी पड़े। इस मामले में nupur sharma के वकील मनिंदर सिंह की ओर से कहा गया कि उनकी मुवक्किल की जान को खतरा है और तमाम जगहों से उन्हें धमकियां मिल रही हैं। ये धमकियां बयान के बाद से लगातार मिल रही हैं। इस पर अदालत ने कहा था कि हम आपके कानूनी विकल्पों को बरकरार रखना चाहते हैं। दरअसल एक टीवी चैनल की डिबेट में nupur sharma ने पैगंबर पर विवादित बयान दिया था, जिसके बाद देश ही नहीं बल्कि विदेशों में भी nupur sharma के बयान की आलोचना की गई थी, जिसको देखते हुए बीजेपी ने nupur sharma को अपनी पार्टी से निलंबित कर दिया था और nupur sharma ने अपने बयान को लेकर माफी भी मांगी थी। इस बयान को लेकर कई जगह प्रदर्शन किए गए, जिसके बाद देश का माहौल काफी बदल गया था। बहरहाल अब देखना है कि आखिर इस मामले में अगली बड़ी खबर कौन सी आती है। अभी के लिए फिलहाल इतना ही। नई अपडेट पाने के लिए बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।